साथियों नमस्कार, आपका channel piping and mechanical Gyan में हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में जानेंगे Web Sling क्या होता है, Web Sling का वर्किंग लोड लिमिट फार्मूला के द्वारा कैसे निकालते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और साथ साथ लाइक करें और रिगिंग से रिलेटेड वीडियो के लिए कमेंट करें। चलिए शुरू करते हैं। भार उठाने वाले Web Sling का उपयोग वस्तुओं को प्रभावी ढंग से और सुरक्षित रूप से उठाने के लिए एक उठाने वाले उपकरण या क्रेन के साथ किया जाता है। Web Sling का उपयोग industry, construction, manufacture, oil and gas refinery plant में मटेरियल को एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट करने के लिए किया जाता है, जो पॉलिस्टर या फैब्रिक मटेरियल के बने होते हैं। आइए जानते हैं कलर कोड और स्ट्रेप या लाइन के द्वारा Web Sling या बेल्ट का सेफ वर्किंग लोड या वर्किंग load capacity कैसे पता करते हैं। अगर वायलेट कलर का Web Sling है तो सेफ वर्किंग लोड या वर्किंग लोड लिमिट एक टन होता है। इसकी विड्थ डिफरेंस साइज में आती है, जैसे 25 एम एम, तीस एम एम, पचास एम एम और इसके ऊपर एक स्टेप्स या ब्लैक लाइन होती है। यह Web Sling का वर्किंग लोड लिमिट बताती है। इसके ऊपर जितना लाइन होगी वह उतने ही टन का वेब बेल्ट होगा, यानी इसके ऊपर एक लाइन है तो यह एक टन का वेब बेल्ट है। पर्पल कलर के Web Sling का वर्किंग लोड लिमिट भी एक टन होता है। इस पर एक ब्लैक लाइन होती है तो यह एक टन की होगी। अगर ग्रीन कलर का Web Sling है तो उसका वर्किंग लोड लिमिट दो टन होगा। यह छप्पन एम एम या साठ एम एम के साइज में आता है। इसमें दो ब्लैक कलर की लाइन आती है, यानी ग्रीन कलर की वेब बेल्ट का वर्किंग लोड लिमिट दो टन होगी। अगर येलो कलर का Web Sling है तो उसका सेफ वर्किंग लोड तीन टन का होता है। यह पचहत्तर एम एम या नब्बे एम एम साइज में अवेलेबल होता है। इसमें नंबर ऑफ लाइन तीन होता है तो इसका वर्किंग लोड लिमिट तीन टन होगी। अगर ग्रे कलर का Web Sling है तो उसका सेफ वर्किंग लोड चार टन होता है। यह सौ एम एम या एक सौ बीस एम एम साइज में आता है। इसमें ब्लैक कलर का लाइन चार होती है तो इसका सेफ वर्किंग लोड चार टन होगी। अगर रेड कलर का Web Sling है तो उसका वर्किंग लोड लिमिट पाँच टन होता है। यह एक सौ पच्चीस एम एम या एक सौ पचास एम एम साइज में अवेलेबल होता है। इसमें नंबर ऑफ लाइन पाँच होता है तो इसका वर्किंग लोड लिमिट पाँच टन होगा। अगर ब्राउन कलर का Web Sling है तो उसका वर्किंग लोड लिमिट छः टन होता है। यह एक सौ पचास एम एम या एक सौ अस्सी एम एम साइज में अवेलेबल होता है। इसमें ब्लैक कलर की लाइन छः होती है तो इसका वर्किंग लोड लिमिट छः टन होगा। अगर ब्लू कलर का Web Sling है तो उसका वर्किंग लोड लिमिट आठ टन होता है। यह दो सौ एम एम या दो सौ चालीस एम एम साइज में अवेलेबल होता है। इसमें ब्लैक कलर का लाइन आठ होता है तो इसका वर्किंग लोड लिमिट टन होगा। अगर ऑरेंज कलर का Web Sling है तो उसका वर्किंग लोड लिमिट दस टन होता है। यह दो सौ पचास एम एम या तीन सौ एम एम साइज में अवेलेबल होता है। लेकिन ऑरेंज कलर के Web Sling के ऊपर दस ब्लैक लाइन है तो यह दस टन की होगी। अगर नंबर ऑफ स्ट्रिप्स बारह है तो बारह टन की होगी। अगर इसके ऊपर चौदह लाइन है तो यह चौदह टन की होगी। ऐसे ही अगर बीस लाइन है तो यह बीस टन की होगी। और आज मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आपने हो सकता है सब्सक्राइब भी कर लिया हो, घंटी भी बजा दी हो, लेकिन अपने तीन चार दोस्तों को कम से कम फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करें कि वो भी बेल आइकन को प्रेस करें और वहां तक ये नोटिफिकेशन जा सके। अगर मेरे वीडियो से मदद होती हो तो हर बार मेरे रिक्वेस्ट किए बिना लाइक कर दिया करिए।
मेरा वीडियो देखने के लिए आपको तहे दिल से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।